हरिद्वार में बीयर बांट कर बनने चला था हीरो धामी की पुलिस ने कर दिया तगड़ा इलाद धामी राज में आरजकता नहीं होगी बरदास्त नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं NMF News हरिद्वार की सडकों पर बीयर बांट कर हीरो बनने चले एक यूटूबर को शायद यह नहीं पता था किस प्रदेश के मुख्मंत्री पुसकर सिंग धामी है जो अपने काम करने के तरीके के लिए बखो भी जाने जाते हैं और कानून तोड़ने वालों को ऐसी सबक सिखाते हैं कि पूछना नहीं और इसी तरीके से पुसकर सिंग धामी की पुलिस ने अब ऐसी ही आरजकता करने वाले इस सक्स की ऐसी दवा की है कि उसकी पूरी तवियत ठीक हो गई होगी दरसल हरिद्वार में बियर बांट कर सोचल मीडिया पर फॉलोवर बढ़ाने का नसा यूटूबर को भारी पड़ गया जिसके बाद हरिद्वार की पुलिस ने अंकुर चौधरी का अच्छे से इलाज कर उसको ही ठंडा कर दिया बता दें की ड्राई एरिया में बियर बांट कर अरजगता फैलाने वाले यूट को पुलिस ने पकड़ कर चालान कर दिया इसके साथ ही वीडियो भी पुलिस ने एक शेयर किया जिसमें अंकुर चौधरी अपनी हरकत के लिए सार्वियक तौर से माफी मांग रहा है जो कि ये बताने के लिए कापी है कि धामी और उनकी पुलिस कैसे काम करती है धामी की पुलिस ने जिस तरह से कारवाई की उससे तो ये साफ हो गया कि उत्राखन में कोई कानून तोड़ने का प्रयास करेगा तो उसकी कमर तोड़ दी जाएगी हरिद्वार का ये मामला इसी का ताजा उधारन है वैसे भी जब से पुसकर सिंग धामी ने उत्राखन की कमान समाली है तब से ही प्रदेश की कानून ब्यवस्था लगातार बेहतर हो रही है ऐसे में सीम धामी का वो आदेश याद आता है जिसमें उन्होंने कहा था अरजकता फैलाने वाला छोटा हो या बड़ा सब का हिसाब होगा और सब के लिए कानून एक तरीके से काम करेगा ऐसे में हरिद्वार में जिस तरह से बियर बाटने वाले युवक को धामी की पुलिस ने ठंडा कर दिया और उसे तगड़ा सबक सिखाया उससे तो ये साफ हो जाता है कि देव भूम में आरजकता फैलाओगे तो धामी की पुलिस अच्छे से हिसाब कर देगी फिलाल धामी की पुलिस और धामी पर आपकी राय क्या है कमेंट करके अपनी राय में जरूर बताइए वीडियो को शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए जोड़के मापी मानकों और आजे से ऐसी कलती भी होती है